हेलो एवरीवन, ये मेरा नया लैपटॉप है dell 5502 जो मैंने Amazon.com से परचेज किया है। Dell 5502 latest i5 11 generation का लैपटॉप है, जो कि बहुत ही अच्छी सुपर परफॉर्मेंस देता है। और ख़ासकर जो हम जैसे डेवलपर्स हैं, जो एंगुलर में डॉट नेट कोर में काम कर रहे हैं, या फिर हमें कोई वीडियो ग्राफिक्स कुछ बनाना हो तो ये लैपटॉप अपनी इंडस्ट्री में अब तक का बेस्ट लैपटॉप है। तो आज मैं आपके सामने इसको अनबॉक्स करने जा रहा हूँ। ये अमेज़न से मुझे अभी आया है और पार्सल जस्ट अभी आया है। सो let's see कि इसके अंदर क्या क्या मिलता है। लेकिन उससे पहले मैं आपको इसके कुछ फीचर्स बता देता हूँ, ताकि आप लोगों को डिसाइड करने में आसानी हो कि आपको क्या ये लैपटॉप लेना चाहिए कि नहीं लेना चाहिए। अगर तो आप स्टूडेंट हैं और अगर आपको सिर्फ सर्फिंग ही करनी है या सिर्फ वीडियो देखनी है या आपने कोई प्रेजेंटेशन बनानी है तो आप ये लैपटॉप को यूज़ कर सकते हैं। लेकिन ये लैपटॉप बना हुआ है हाई परफॉर्मेंस के लिए। अगर आप इसका प्रोसेसर देखेंगे तो ये आई फाइव इलेवेंथ जनरेशन का प्रोसेसर है, जो कि आपको 4.2 गीगाहर्ट्ज तक की बूट बूस्ट स्पीड देता है। 2.4 से 4.2 के बीच में इसकी स्पीड जाती है, वेरी करती है डिपेंडिंग ऑन द परफॉर्मेंस. इसमें ग्राफिक कार्ड लगा हुआ है एम एक्स थ्री थ्री जीरो का, जो कि आपको बहुत ही अच्छी परफॉर्मेंस देगा। सो लेट्स ओपन दिस और इसके अंदर देखते हैं हमें क्या-क्या मिलता है। ठीक है, सो सबसे पहले तो ये जो बिल है ये हमारा बहुत इंपॉर्टेंट होता है। इसको हमने कोशिश करनी कि इसको नहीं फाड़ना है और हम यहाँ से इसको शुरू करते हैं। पैकिंग काफ़ी अच्छी की हुई है इन्होंने, ताकि ये देखिए बहुत ही अच्छी पैकिंग है, ताकि कहीं से भी कुछ अगर कहीं गिरता है ये लैपटॉप तो इसको कोई नुकसान ना हो। तो हम आगे देखते हैं। ओके, ये देखिए इसके अंदर से हमें पूरा ये बॉम्ब मिलता है और ब्लू डार्ट, और साथ ही में आप देख सकते हैं ये मेड इन चाइना है। तो आपने ध्यान रखना है इस चीज़ का कि ये मेड इन चाइना है। ऑर्डर नंबर सब कुछ दिया हुआ है। चलिए अब इसको ओपन करते हैं।
ये देखिए गाइस, आपको मिलेगा डेल का ये पूरा बॉक्स। ये पूरा बॉक्स आपको मिलेगा, ये डेल का है। अब इसको आसपास देख लेते हैं क्या दिख रहा है हमें। और सिर्फ यहाँ पर ही हमें दिया हुआ है कि ये क्या चीज़ है। इसमें देखिए प्राइस दिया हुआ है, आप देख सकते हैं प्राइस है, मॉडल नंबर दिया हुआ है, ईयर क्या है, नवंबर 2020 का है। इसका मतलब बिल्कुल Latest laptop है ये, हम दिसंबर 2020 में है। चलिए अब इसको ओपन करते हैं और देखते हैं इसको क्या हमें दिखता है। चलिए अब इसको देखते हैं, ओपन करते हैं इसको। ओके गाइस, बहुत अच्छी पैकिंग की हुई है। जो मुझे लगता है लेफ्ट साइड में अगर आप देखें तो ये इन्होंने यहाँ चार्जर दिया हुआ है। ये आपका चार्जर है जो कि मेड इन चाइना लिखा हुआ है। और ये चार्जर जो है काफ़ी फास्ट चार्जर मुझे लगता है। ये डाटा केबल है बेसिकली, चार्जर्स के अंदर और है। ये इसका चार्जर देख सकते हैं आप, ये इसका अडेप्टर है और ये इसकी केबल है। ये जो डेटा केबल है ये हमें यहाँ लगानी है इस पॉइंट के ऊपर। चलिए अब देखते हैं लैपटॉप कैसा दिखता है। ये लीजिए, वाह, बहुत ही सुंदर लैपटॉप है। ये इसका आपको मैनुअल मिलेगा और ये सेफ्टी एंड रेगुलेटरी इंफॉर्मेशन की बुकलेट मिलेगी। ये आप ज़रूर पढ़िएगा, क्योंकि कई बार क्या होता है लोग ऐसे काम कर देते हैं, चाहे वो पानी गिराना हो, चाहे हीट के अंदर बैठना हो, जिससे लैपटॉप की लाइफ कम हो जाती है या ख़त्म हो सकता है। सो प्लीज़ इन इंस्ट्रक्शंस को ज़रूर पढ़िए आप। अब हम अपने लैपटॉप को खोलते हैं बैक साइड से। बैक भी बहुत अच्छा दिया हुआ है, काफ़ी स्लीक है। और अगर मैं इसको उठा रहा हूँ तो ये ज़्यादा मुझे भारी नहीं लग रहा है। जो मेरा अर्लियर लैपटॉप था वो कम से कम तीन किलो के आसपास था, इसका वेट कोई मुझे दो किलो के आसपास ही नज़र आ रहा है जो मैं कर पा रहा हूँ। इसका ऑफिशियल जो वेट वो कह रहे हैं 1.66 किलो है, तो ठीक है। इसको भी खोलते हैं।
और ये अब हम यहाँ से खोलते हैं। जय श्री तो गाइस लैपटॉप बहुत ही अच्छा है। अब इसमें लैपटॉप में अगर आप देखिए इसकी बिल्ड क्वालिटी पूरी एल्यूमिनियम की है। अगर आप इसको ऐसे टच करके देखेंगे तो ये प्लास्टिक नहीं है, पूरा एल्यूमिनियम है, राइट। अब इसको हम खोल के देखते हैं। वाह, तो जैसे कि आप देख रहे हैं बहुत ही लाइट वेट है। मैंने एक हाथ से इसको ऐसे उठा रहा हूँ, एक हाथ से इसको उठा पा रहा हूँ। कीबोर्ड बहुत ही स्लीक है, बहुत ही सुपर फाइन। और ये कलर तो भाई क्या बताऊं आपको, कलर इतना अच्छा और इतना प्यारा है कि ऐसा लग रहा है कि मैं किसी एप्पल के मैकबुक को पकड़ा हुआ है। जो एप्पल और मैकबुक का कलर है, हालांकि उससे इसमें थोड़ा सिल्वर कलर ज़्यादा है, लेकिन ये कलर भी बहुत ही औसम है। ऐसा लग रहा है कि हम किसी मून वाली चीज को देख रहे हैं या मून से लेके आए हैं इसको, इस तरह का कुछ कलर है। ये आपका फिंगरप्रिंट रीडर है और ये आपका पावर बटन है। देखते हैं पावर बटन स्टार्ट करके, शायद अभी इसकी बैटरी कम है या इसको चार्ज करना पड़ेगा तब ये ऑन होगा। ओके ठीक है, अभी हम इसको चार्ज करेंगे और देखेंगे। तब तक हम इसकी बिल्ड क्वालिटी को देख लेते हैं। अगर आप पीछे देखेंगे यहाँ पर ये आप देख रहे हैं कि कुछ अलग कलर्स में ऐसे कुछ दिया हुआ है, इसका मतलब इसकी बैक साइड है। और जब मैं इसको बैक साइड इसको उठाता हूँ तो ये आप देखेंगे ये जो पोर्शन है ये नीचे आ जाता है, ताकि आप जब बैठे तो इसके नीचे जो ये आप देख रहे हैं यहाँ पर, ये जो आप देख रहे हैं ये इसका आउटफ्लो है, यानी कि जो जब सीपीयू गर्म हो जाता है प्रोसेसिंग करके तो जो एयर निकलती है वो यहाँ से निकलती है और जो रेडिएशंस हैं वो भी नीचे से निकलती है। चलिए अब हम इसको ऑन करके देखते हैं। एक चीज़ और इसमें बताना मैं आपको भूल गया हूँ। सबसे पहले तो देखिए यहाँ पर एक HDMI port है, ये आप देख रहे हैं HDMI port. ये आपका पावर इनलेट है जहाँ से आप अपनी पावर केबल को ऐड करेंगे। ये आपका USB cable का है और ये आपका जो आजकल जो लेटेस्ट हमारे मोबाइल चल रहे हैं सी टाइप वाले, वो सी टाइप का पोर्ट दिया हुआ है।
अगर हम यहाँ देखें, एक हमें एक्स्ट्रा एक और यूएसबी पोर्ट मिलता है और ये हमारा S D B S D port है, यानी कि अगर आपके पास कोई एस डी कार्ड है तो आपको कार्ड रीडर लेने की ज़रूरत नहीं है, आप डायरेक्ट यहाँ पर कार्ड डाल सकते हैं। ये आपका हेडफोन्स के लिए 3.55 मिलीमीटर जैक, जो कि आप अपने गाने वगैरह या वीडियो कॉलिंग के या ऑडियो कॉलिंग के टाइम पर यूज़ कर सकते हैं। चलिए, अब हम इसको चार्जिंग पे लगाते हैं, देखते हैं कि ये आउटपुट कैसी देता है। देखिए, अब जैसे ही मैंने इसको पावर दिया है, यहाँ एक एलईडी लगा हुआ है, बल्ब है छोटा सा, जिससे आपको पता लग जाएगा कि ये इस टाइम पर चार्जिंग पर है कि नहीं। नॉर्मली जो हमारे पुराने लैपटॉप्स थे वो यहाँ पर इंडिकेट करते थे या यहाँ पर इंडिकेट करते थे, लेकिन यहाँ पर ये मैक की मुझे लगता है पूरी कॉपी की गई है, क्योंकि जो मैकबुक एयर है उसमें भी जो मैग्नेटिक चार्जर लगा हुआ है उसके साथ भी बिल्कुल एक ऐसा ही एलईडी दिया हुआ है। ओके, जैसे ये मैंने ऑन किया, ये देखिए मैंने इस बटन को, पावर बटन को प्रेस किया तो ये बैकलिट कीबोर्ड है, ये बैकलिट कीबोर्ड है और आप देख रहे हैं कि ये बैकलिट कीबोर्ड के ऊपर लाइट्स आने लग गई हैं। तो इसका मतलब ये है कि अगर आप रात को काम कर रहे हैं तो आपकी, आपको कीज को ढूँढने में कोई परेशानी नहीं आएगी। रात के समय मान लीजिए सब लोग घर में सो रहे हैं और आपको दिख नहीं रहा है कीबोर्ड पर, तो ये बैकलिट कीबोर्ड बहुत आपका काम करेगा। और देखिए विंडोज यहाँ पर लोड हो रही है, ये फर्स्ट टाइम है जो विंडोज हमारी लोड हो रही है। सो इसको एक मिनट लगेगा। तब तक अगर आप यहाँ देखें 15.6 फुल एच डी ये डिस्प्ले है आपका। इसमें एच डी वेबकैम दिया हुआ है, जो ये ऊपर आप देख रहे हैं वेबकैम है, ये एच डी वेबकैम है पूरा।
Hi there, I'm Cortana, and I'm here to help.
Okay, जैसे सिर
A little sign in here, a touch of Wi-Fi there, and we'll have your PC ready for all you plan to do.
Right, अब देखिए इसमें यहाँ पर कॉर्टाना नाम की एक सीरी जैसा होता है।
Use your voice or the keyboard along the way, and if you'd like me to stay quiet, just select the little microphone icon towards the bottom of your screen. If you need an assistive screen reader, press the Windows, Control, and Enter keys at the same time to turn on Narrator.
Okay, enough intro. Let's dig in.
सो, देखा आपने इसने खुद ही अपना इंट्रो दे दिया और कैसे आपको सेटअप करना है।
Your region is set to India. Is that right?
तो देखिए वो मुझे पूछ रहा है कि आपका रीजन इंडिया है आपने यहाँ से माउस लेके जाना है और यस कर देना ये इसलिए है क्योंकि मैं फ़र्स्ट टाइम अभी विंडोज़ को ओपन किया है। ये मेरी Windows
Your keyboard is set to United States International. Want to stick with that?
सो, ये मुझे कीबोर्ड का पूछ रहा है कि यूनाइटेड स्टेट्स इंटरनेशनल ही रखना है तो नॉर्मली हम इंडिया में यूनाइटेड स्टेट्स इंटरनेशनल ही रखते हैं क्योंकि हमारे पास जो भी कीबोर्ड अभी तक आए हैं मार्केट में वो माइक्रोसॉफ्ट रिलेटेड ही हैं तो इसलिए हमें यूनाइटेड स्टेट्स रखना है। अगर आप यूके में हैं और अगर आप पाउंड यूज़ करना चाहते हैं तो फिर आप यूके बेस्ड कीबोर्ड यूज़ कर सकते हैं। अदरवाइज़ जो इंटरनेशनली एक्सेप्टेड स्टैंडर्ड है वो यूनाइटेड स्टेट्स का ही है हर लैपटॉप्स का। सो उसको यस करते हैं।
Do you also type with another keyboard layout?
वो पूछ रहा है कि क्या आपके पास कोई एक्सटर्नल कीबोर्ड है? अगर आपके पास है तो आप यहाँ पर उसको सेटअप कर सकते हैं, नहीं तो उसको स्किप कर सकते हैं।
Now let's get you connected to a network.
देखिए, अब वो मुझे पूछ,
That way you can get updates, apps, and cat videos as soon as possible.
अब इसने मुझे कहा है कि
How about the first one on the list? Want to use that one?
सो, ये मुझे पूछ रहा है कि वाईफाई आप सेटअप करना चाहते हैं अपने इस लैपटॉप के साथ तो मेरा ऑलरेडी वाईफाई चल रहा है तो इसको मैं कनेक्ट कर देता हूँ। एक मिनट मैं इसकी पासवर्ड की डालता हूँ।
Now type your credentials.
सो आप देखिए ये कह रहा है यस इसको कर देते हैं।
Mission accomplished. You're all linked up.
So mission accomplished का उसने बता दिया है मैसेज इसका मतलब कि हम वाईफाई से connected हैं।
Now we have some important setup to do.
अभी कुछ सेटअप कर रहा है विंडोज़ के लिए। हो सकता है कि ये माइक्रोसॉफ्ट से कनेक्ट करे डायरेक्ट और मेरी विंडोज़ को ये रजिस्टर कर ले। क्योंकि जो मेरी विंडोज़ है इसमें वो विंडोज़ 10 होम एडिशन है तो उसको ये एक बार वेरीफाई करेगा और तब जाके मेरा ये लैपटॉप पूरा कॉन्फ़िगर हो जाएगा। अभी आप ये घबराइएगा नहीं कि ये स्क्रीन ऐसे यहाँ से ब्लैक क्यों आ रही है, क्योंकि ये अभी सेटअप में चल रहा है। जब ये विंडोज़ पूरी हो जाएगी तो 15.6 का ही डिस्प्ले देगा आपको। ये देखिए, जैसे कि मैंने आपको बताया था फुल स्क्रीन हो गई है। सो जस्ट अ मोमेंट अगर आप देखें इसको, शायद आप नोटिस कर पा रहे होंगे कि इसकी जो स्क्रीन के कलर्स हैं, वो पूरे एच डी कलर्स हैं। 100 परसेंट एच डी कलर्स हैं। अगर वो अभी हो सका तो मैं आपको कोई एक इमेज और एक गूगल में ब्राउज करके कुछ दिखाता हूँ।
ये देखिए, सिर्फ़ पाँच सेकंड भी नहीं लगे इसको रीस्टार्ट होने में। हार्डली तीन या चार सेकंड में ही रीस्टार्ट हो गया। और क्योंकि ये फ़र्स्ट टाइम विंडोज़ चल रही है, इसलिए जस्ट अ मोमेंट आ रहा है। लेकिन जो अगर आप नॉर्मल जब आप ये सेटअप कर चुके होंगे तो सिर्फ़ तीन या चार सेकंड के अंदर अंदर ही ये आपको लॉगिन करके अपनी विंडोज़ के अंदर डेस्कटॉप दिखा देता है आपको।
Now let's see what's new from Windows.
ठीक है? उसने हमारी विंडोज़ को रजिस्टर कर लिया है। अब हमें ये आगे लेके जा रहा है और आगे की जो सेटिंग्स हैं वो हमें करनी पड़ेंगी एक बार।
Next up, the legal stuff.
ये देखिए, ये
In short, you'll need to select Accept to use Windows.
यहाँ पर मुझे
You can decline, but then, you know, no Windows.
सो, ये मुझे पूछ रहा है कि क्या आप विंडोज़ 10 को अपडेट रखना चाहते हैं क्योंकि इसमें ऑलरेडी विंडोज़ 10 आई हुई है तो ये लाइसेंस मुझे बोल रहा है। अगर आप इस लाइसेंस को नहीं एक्सेप्ट करते आपको कोई लिनक्स या कोई और ऑपरेटिंग सिस्टम डालना है तो आप इसको छोड़ के आप वो भी सेटअप अपना यूएसबी से कर सकते हैं। एक चीज़ बता दूँ दोस्तों अब इसमें कोई डीवीडी या सीडी वगैरह नहीं चलेगी। क्योंकि अब ज़माना बदल गया है, इसमें कोई डीवीडी या सीडी प्लेयर के लिए कोई जगह नहीं है। सो प्लीज़ ये ध्यान रखिएगा कि पहले जैसे हम सीडी डाल के डीवीडी डाल के विंडोज़ इंस्टॉलेशन करते थे, अब वो चीज़ नहीं है, आपको यूएसबी से ही करना पड़ेगा। okay
Type your email address or phone number, then follow the instructions to sign in. I'll catch up with you once that's done.
सो ये मुझे अपनी मेरी ईमेल आईडी पूछ रहा है तो मैं अपनी ईमेल आईडी डाल देता हूँ।